और बहुत महनद लगता है वाइरिंग के काम में भी इधर से डाल रूँ खुसाओ वाइर को उधर से खीचो बहुत टेंसन वाला काम है लेकिन कोई बात नहीं मैं तो वैसे भी आल-इन-वान हूँ हर काम थोड़ा सा अगर समझ गया कि हाँ ऐसा करना है तो मैं जान लेता हू कानेक्शन का नहीं पता थोड़ा सा कन्फूजन हो जाता हूं तो कनेक्शन के लिए दूसरे से करवा लेंगे लेकिन हां जो ही है वाइर का इधार उधार करना वह सब मैं जार रहा हूं तो वह सब करके ही कंप्रिल करूँगा तो देखते रहिए अब तो लाइट चलेगा ह क्योंकि कि मुझा सिर्फ 22 जन्वरी का इंतजार है 22 जन्वरी के दिन हम मेरे घर में सभी तरफ एकदम लाइट जलना चाहिए यह मेरा थिंकिन ए और 22 जनवरी क्यों कि हमारा रामलला का उस दिन विराजमान हो रहा है और हम इसलिए 22 जनवरी का ही दिन में पसंद क्या हूं तो हलो फ्रेंच तो आज सटरड़े है किता तारीख है आज 6 जनवरी है तो आज अपन हाल का पूरा कर दिये हैं अभी कनेक्शन नहीं लगाए है लाइट का और अभी रात को रात का टाइम हो गया साड़े आट बज गया आज बहुत ठक गया है बहुत दिन बाद कमर दरत दे करके दिखाता हो एक बार और जो भी बचा होगा फिर आप कल करेंगे कल संडे है तो कल तींबर घर में रहेंगे तो कल करेंगे तो प्रेंट यह देखिए सटरड़े का दिन में अपन काम करने थे उसका कुछ दिखा रहा हूं आपको और आपका स्वागत है हमारे चैनल घर को बुलाए हैं यह वाइरिंग का काम जानते हैं तो इनको बुलाए है करनेक्शन कराने के लिए और यह सटरड़े का दिन का वीडियो है और इससे पहले आप देखे वह नाइट का था और बड़ा बारिकी से काम करना पड़ता है महुत दिमाग खराब हो जाता है कभी जो रहा है अपना वो कभी घुचता था कभी नहीं घुचता था मूर जाता था बड़ा परेशानी होना पड़ता था लेकिन कोई बात नहीं कोशिस करने वालों कि हार नहीं होती बोलते हैं वह सही बात है और धीरे से यह कंप्लीट हो भी गया तो मैं आपको दिखा रहा हूं कि परेशानी वाला काम है वो तो अच्चा है कि मैं जब छभाही हो रहा था तो सारा काम महीँ किया था तो मुझे पता था कि कहां से कैमरी जाamat待 का जाए ऑन मुझे अर्वां तो मने थे इसलिए मुज तो कोई परेशानी नहीं हुआ और मैं सबको सबका पॉइंट जानता था कि हाँ यह पॉइंट शे ऐसा के बल जाएगा वह पॉइंट शे ऐसा के बल जाएगा तो सारा चीज मुझे पता था तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हुआ और जब चबाई कर रहे थे जीजा लोग तो यह जीजता भी पाइप अंडरगाउंड का हुआ है वो सब मैं ही किया हूँ ड्यूटी से जाता था फिर लग जाता था उससी में और जो भी है इसका डेकॉरेशन लाइट का वो सब मेरे ही अकॉर्डिंग हुआ है और यह देखिए अपन धीरे धीरे बहुत काम कर रहा है यह देखिए यह कमरा है ललीता का इसको भी अपन इसको भी अपन कर लिये है इधर एक जास के लिए लगा दिये है और यह सिरी देखिए इसको अपन किराय में लाए है किराय में तो यह कमरा हो गया है यह देखिए कचड़े जैसे अब पड़ा हुआ है समान अब कल करेंगे और काम और यह जो है यह हमारा मेंड mcb है यहीं से हपन सप्लाई करेंगे मीटर से सिदा मीटर से सिदा यहीं पर आएगा कलेक्षन फिर यहां से सप्लाई होगा चारो कमरे में में हॉल में कीचन में सब जगा तो जो भी बचाओ काम है अपन कल करेंगे तो फ्रेंट यह देखिए यह है अपना यहीं पर में से भी और पूरा केबल को अप इधर उधर उधर खीच रहे हैं जहां जहां कनेक्शन करना है वहां वहां कुछ-कुछ जगा का हुआ है और तो बहुत काम करना है सटरड़े है आज तो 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 बचा हुआ है संडे को कल छुटी रहेगा तो कल भी अराम से करेंगे और यह देखिए हमारे कीचन की तरप कीचन का भी यह है अपना कनेक्शन और लाइट बहुत ज़्यादा हो गया है कोई बात नहीं मेरे हिसाब से मैं बहुत अच्छी तरह से वायरिंग किया हूँ और यह सेड़ी इसको लाने में भी हम लोगा बड़ा दिक्कत हो था मैं और मेरा भाई छोटू गया थे लेने के लिए और विचारा पीछे बैट के पकड़ा हुआ था मैं बाइक चिला के लाया हूँ इसको और पूरा लगे ह मैं साम हो गया संड़े के दिन तो अपन बहुत समय से काम किये है कि आज कि और एक बाद बता हूँ आप लोग भी हैं सेंगे मैं तीन दिन वसक नहाया भी नहीं था सनी वाहर रभी वार शोम वार सिधा को स्टिंडे के सामको नहैं था को कि अंग्हों कि पर क्योंकि जल्दी हमें खतम भी करना आता और के हमारा भी ड्यूटी रहता हिं तो इसलिए ज़्यादर रात रात में ही काम किये इसकाδे जल्द जल्दी खताम हो जायबूल करके और ये पूरा वाइरिंग का काम अब थोड़ा बहुत आ जाता है और मैं इसमें क्या के लगाया हूँ वो भी आपको दिखाऊंगा क्योंकि मैं थोड़ा ना जादा दिमाख नहीं लगाता हूं बुद्धी जादा नहीं लगाता हूं तो आप लोग देखते रही है यह बड़ा मज़ा आएगा इसको यह देखिए यह मखडी के जाला जैसे पहले ही पढ़ा हुआ था हमारे घर में लाइट पिछले पांच महन से ऐसे ही चला रहा है जबसे घर का चबाई हुआ है तब से और यह देखिए मैं और बिच्वा करें से देखिए क्यूक्तام में लिखा रहे हूं और जो केबल करें नहिछ रूम śए नहिंसी Song रोम और ओसको अचीए वह रही हौ और यहां शाय आ लगा हुआ है वो मेरे नॉलेज के लिए है कि क्या है मैं पहले ही बोल चुका हूं कि मैं ज्यादा दिमाख नहीं लगाता हूं और यह हर एक वायर में लेबल है हर मोड पे लेबल है ताकि पता चले कलके डेट में अगर कुछ होता है तो अपन उसी पॉइंट पे उसी केबल पे काम करेंगे तो इसलिए मैं पूरा लेबल लगा के रखा हूं कि अब इसको आप चाहिए जो भी बोलिए यह देखिए उस लेबल को मैं कहां पर लगा रहा हूं आपको भी दिखाता हूं और जो केबल अंडर आया हुआ है अपना कमरा में अब वो उसमें भी लेबल लगा हुआ कि वो केबल कहां से आ रहा है किस चीज के लिए कौन साल लाइट के लिए है और हर चीज का लेबल लगा कर रखा हूं कि मेरे हिसाब से तो हम लोग वाइरिंग बहुत अच्छा करा हैं या फिर किये हैं और और बहुत परिसान होना पड़ता है वार्निंग के काम में यह देखिए यह एक एक चीज का लेबल आपको दिख रहा है और उसका फेस है उसका न्यूटल है उसका भी मैं बना कर रखा हूं तो हम प्रेंट्स हमारा ब्लॉग कैसे लगता है आप बिलकुल आप कमेंट करके बता हो सके और आप देखें यह देखिए हर लेबल पर यह मोड है मोड टर्निंग पॉइंट है तो इस पॉइंट यह कुन सा केबल कहा जा रहा है उसमें भी लेबल लगाया हूं मैं तो प्रेंश और जब लाइट आएगा तो बच्चों में खुसी बहुत ज्यादा हो जाएगा और हम लोग पितले 6 मानस ऐसे एक बल्प से चला रहा है कम कोई बात नहीं क्योंकि हमारे राम लला का आगवन हो रहा है तो हमारे भी घर में उजाला होगा इसलिए मैं पूरा वायरिंग का काम कंप्यूट कराना चाहता हूं थोड़ा बहुत बचेगा सामने का फ्रंट का तो कोई दिक्कत नहीं है उसको मैं धिरे-धिरे कर लूँगा